जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पालनहार योजना के बारे में। जी हां दोस्तों, पालनहार योजना के तहत बच्चों को 2500 रुपये प्रति माह मिलते हैं, यानी कि 2500 रुपये की राशि जो है वो बच्चों के सीधे बैंक खाते में गवर्नमेंट की तरफ से ट्रांसफ़र कर दी जाती है। दोस्तों इस वीडियो में आगे चर्चा करेंगे कि 2500 रुपये की राशि किन बच्चों को दी जाएगी, उनके लिए पात्रता क्या रखी गई है, इस योजना में आवेदन करने के लिए उनके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले। चैनल सब्सक्राइब करने से क्या होगा, जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे किसी सरकारी योजना के बारे में तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा और आप इसी तरीके से दोस्तों सरकारी योजनाओं का लाभ उठा सकेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। पालनहार योजना दोस्तों राजस्थान की एक योजना है, ये सरकारी योजना है। इस योजना के माध्यम से गरीब और बेसहारा जो बच्चे होते हैं उनको यहाँ पर हर महीने आर्थिक राशि गवर्नमेंट की तरफ से दी जाती है। दोस्तों इस योजना का लाभ केवल उन बच्चों को दिया जाता है जिनके माता-पिता की मृत्यु हो गई है या उनके माता-पिता किसी कारणवश जेल में हैं। ऐसे बच्चों को इस योजना के तहत प्रत्येक माह पैसे दिए जाते हैं गवर्नमेंट की तरफ से। पालनहार योजना के अंतर्गत बच्चे की स्थिति के अनुसार उसे सहायता दी जाती है। दोस्तों इस योजना के तहत जो राशि मिलती है वो 18 साल तक की आयु के बच्चों को मिलती है। जी हाँ दोस्तों, 1 से 6 वर्ष के बच्चों को 1500 रुपये, वहीं 7 से 18 वर्ष के बच्चों के लिए 2500 रुपये प्रति माह के लिए यहाँ पर रखा गया है। पालनहार योजना के तहत पात्रता क्या मांगी गई है तो इसकी भी चर्चा कर लेते हैं। योजना का लाभ केवल उन्हीं बच्चों को दिया जाएगा जो राजस्थान का मूल निवासी है। ऐसे बच्चे जिसके अभिभावक में माता-पिता दोनों की मृत्यु हो चुकी हो, उन बच्चों को भी इस योजना के तहत लाभ मिलता है। जिनके माता-पिता में किसी एक की मृत्यु हो चुकी हो और अर्थात दूसरे को आजीवन कारावास हो गया हो, यानी कि एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई हो और दूसरे को किसी कारणवश जेल हो गई हो, ऐसे लोगों के बच्चों को भी यहाँ पर पात्र माना गया है। माता-पिता दोनों को ही आजीवन कारावास या मृत्युदंड मिल गया हो, उन बच्चों को भी यहाँ पर आर्थिक राशि गवर्नमेंट की तरफ से दी जाती है। साथ ही दोस्तों एच I V AIDS या कुष्ठ रोग प्रभावित अभिभावक हैं, उनके बच्चों को भी इस योजना के तहत लाभ मिलता है। विधवा या तलाकशुदा महिला के बच्चे को भी इस योजना के तहत शामिल किया गया है। दोस्तों विधवा महिला के जो बच्चे हैं उनको इस योजना के तहत तभी लाभ दिया जाएगा कि जब महिला की आय 1,20,000 रुपये सालाना होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तलाकशुदा महिला के पास कोर्ट से प्राप्त तलाक की डिग्री होना ज़रूरी है, तभी उनके बच्चों को इस योजना के तहत लाभ दिया जाएगा। इस योजना का लाभ केवल 18 वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को ही दिया जाता है। अगर 18 वर्ष की आयु होने के बाद भी बच्चे ने 12वीं कक्षा पास नहीं की है तो उसे एक साल अतिरिक्त दिया जाता है, यानी कि 19 साल तक उसको पैसा दिया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से।
अब बात कर लेते हैं दोस्तों ज़रूरी दस्तावेज की। आवेदन करने के लिए बच्चे का आधार कार्ड, फोटो, आंगनबाड़ी या विद्यालय में प्रवेश का प्रूफ आदि ये सभी डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। अनाथ बच्चे के लिए उसके माता-पिता का मृत्यु प्रमाण पत्र, किसी गंभीर बीमारी से ग्रस्त अभिभावक के लिए संबंधित कारण का प्रूफ होना चाहिए। विधवा तलाकशुदा के बच्चों के लिए माता का आय प्रमाण पत्र तथा विधवा या तलाकशुदा से संबंधित प्रमाण पत्र जो कोर्ट द्वारा जारी किया गया हो। जी हाँ दोस्तों, अदालत द्वारा जो भी जारी किया गया है वो डॉक्यूमेंट्स आपके पास यहाँ पर होना चाहिए। दोस्तों इस योजना में आवेदन करने के लिए आपको जन सूचना जो पोर्टल है वहाँ से इस योजना को ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं, या आप किसी भी ई मित्र सेंटर या जन सेवा केंद्र पे जाके भी इस योजना का फॉर्म भर सकते हैं। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो कर दीजिए लाइक, और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप इसी तरह के सरकारी योजना का लाभ उठा सकें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।